नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय लगातार वैकेंसी UTTAR PRADESH के अंतर्गत निकल रही है। इससे पहले जो यूपी की वैकेंसी की बात की थी, साइड में बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा और बाकी सभी की लिस्ट टेलीग्राम पर भी भेज चुके हैं, वीडियो में भी आपको मिल जाएगी। तो आज जो वैकेंसी निकली है जिसमें पूर्णकालिक शिक्षिका गणित विषय, पूर्णकालिक शिक्षिका विज्ञान विषय, अंशकालिक शिक्षिका या क्राफ्ट या कला क्राफ्ट और संगीत गृह शिल्प, ये आपका हो गया। और सभी के सामने टोटल योग भी लिखा हुआ है कि कितने क्या पद खाली हैं, वो भी देखते हुए चलिएगा। इसके अलावा अंशकालिक शिक्षक शिक्षिका स्काउट गाइड और शारीरिक शिक्षा, अंशकालिक शिक्षक शिक्षिका कंप्यूटर शिक्षा और सहायक रसोईया और चपरासी, इस तरीके से अलग अलग पद हैं। बस कैटेगरी वाइज जरूर देख लीजिएगा, अनारक्षित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग। टोटल कितनी वैकेंसी है यहाँ पर, तो टोटल कुल मिलाकर के बारह वैकेंसी है। बात कहाँ की कर रहे हैं, तो हम UTTAR PRADESH के अंतर्गत आपका कासगंज की जो है बात कर रहे हैं। और बात करते हैं इसमें क्या क्या चाहिए, तो आपको पता है उच्च प्राथमिक स्तर का टीईटी होना चाहिए और साथ ही साथ उसी पर्टिकुलर पद के लिए जो आवेदन कर रहे हैं उसमें स्नातक होना चाहिए। बाकी एनसीटीई से मान्यता प्राप्त बीएड या समकक्ष एलटी इत्यादि और डीएलएड वगैरह भी इसमें इंक्लूड हो जाता है। कस्तूरबा गांधी में अगर पहले से कार्यरत हैं तो टीईटी की अनिवार्यता जो है वो अर्हता जो होगी वो अनिवार्य नहीं होगी। बाकी दो अंकों का जो भारांक होता है वो एप्लीकेबल होता है। बाकी कंप्यूटर शिक्षक शिक्षिका के लिए आपको पता है कि कोर्स होना चाहिए, जैसे पीजीडीसीए, बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस स्नातक सहित, इस तरीके से O level, A level, diploma, ये सभी जो है आपके इसमें होंगे तो चल जाएगा। कला, क्राफ्ट और संगीत आदि विषय की अगर बात करें तो शैक्षिक योग्यता स्नातक उपाधि होनी चाहिए। गृह शिल्प जो है उसके शिक्षक या शिक्षिका का पद कला, क्राफ्ट और संगीत के पद के अंतर्गत ही माना जाता है। बीपीएड, सीपीएड जान, डीपीएड के लिए आप जानते हैं कि केवल शारीरिक शिक्षा के अध्यापन हेतु मान्य होगा, शारीरिक शिक्षा के लिए टीईटी की जरूरत नहीं होगी। रसोईया की बात करते हैं तो रसोईया है, सहायक रसोईया है या चौकीदार है, शैक्षिक योग्यता आठ कक्षा आठ उत्तीर्ण हो और साथ ही साथ कोई बीमारी ना हो आपको, साथ ही साथ महिला, इसके लिए महिला होना, विद्यालय में निवास करना अनिवार्य है। आयु की बात करते हैं, समस्त स्टाफ के लिए 25 वर्ष न्यूनतम और 45 वर्ष मैक्सिमम होगी। 1 अप्रैल से ये काउंट होगी और यदि आप पहले से कार्यरत हैं तो आपको 60 साल मैक्सिमम एज तक की छूट मिलेगी। बाकी आरक्षण दिया जाएगा। बाकी 2% का भारांक जो मैंने बताया आपको 30% से ज़्यादा नहीं हो सकता। चरित्र सर्टिफिकेट की भी बात यहाँ पर की गई है। ये भी बताया गया है कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में जो शैक्षिक स्टाफ है, जो पूर्णकालिक शिक्षिका, अंशकालिक शिक्षिका, लेखाकार, इन सभी के पदों पर चयन मेरिट के आधार पर होगा और मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी, चौकीदार, इनका चयन साक्षात्कार के आधार पर जो है वो होगा। बाकी केवल महिलाएं अभ्यर्थी ही इसमें आवेदन कर सकती हैं। जो आपका अनुबंध होता है ग्यारह माह उनतीस दिन का होता है। कार्य अगर आपका संतोषजनक होगा तो उसको बढ़ाया जा सकता है।
फिर बात करते हैं कि लिफाफे पर ऊपर मोटे अक्षर में कस्तूरबा गांधी आवश्यक आवासीय बालिका विद्यालय में पद, विषय, जाति, वर्ग के लिए आवेदन किया जा रहा है, वो आपको क्लियर तरीके से लिखना आवश्यक है। अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक पदों के आवेदन करने की स्थिति में प्रत्येक पद के लिए अलग अलग आवेदन करना होगा, जिस पर आवेदित पद का नाम, विषय, आरक्षण वर्ग अंकित करना होगा। साथ ही साथ जो भी आपके पद पात्रता अधिकारी हैं वो अब अपना जो आवेदन पत्र है वो 21 अप्रैल 2023 को, ये लास्ट तारीख है इसकी, पाँच बजे तक कार्यालय में, जिसका नाम है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी विकास भवन के पीछे, Prahladpur, Saurav road, Kasganj, pin code है बीस चौहत्तर जीरो तीन। इसको केवल स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से ही जो है वो भेजें, साधारण डाक से स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो ये एड्रेस सही भरिएगा, क्योंकि कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि उनका भरने के बाद वापस आया जा रहा है, तो एड्रेस पूरा भरा करिए। एड्रेस अगर कम दिया गया तो गूगल मैप से भी आप उसकी डिटेल एड्रेस निकाल सकते हैं। बाकी आगे बात करते हैं तो आवेदन पत्र के साथ आपको स्वप्रमाणित फोटो, समस्त शैक्षिक अंक प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, टीटी उच्च प्राथमिक स्तर, स्वप्रमाणित छाया प्रतियां सभी की और अपना पता लिखा, दो लिफाफे भी स्पीड पोस्ट अथवा रजिस्टर्ड डाक जो है उसके माध्यम से निर्धारित शुल्क के डाक टिकट लगे हुए आपको भेजने होंगे। और ये तो बाकी सारी चीज़ें इसमें कॉमन है। सबसे लास्ट में आप देखेंगे तो ये आपका आवेदन पत्र है, इसी का ही आपको प्रिंट आउट निकालना है और इसको ही आपको फिल करना है और इसी को ही आपको पंजीकृत डाक के माध्यम से भेजना है। तो ये आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो है इसमें मांगी गई हैं। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। फिर भी यदि आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में अवश्य पूछ लीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।